हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Mrunal's Kitchen में। तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं चावल की खीर, जो बहुत ही आसान रेसिपी है और सबको पसंद आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने चावल धो के रखे थे, अभी इसको मैं छान के लेती हूँ। ये मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रखे थे चावल, अभी अच्छे से ये फूल गए हैं, तो इसको अच्छे से भून के लेंगे। तो मैंने एक पैन ये गरम करके लिया है, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी डालने के बाद अभी ये चावल इसमें ऐड करेंगे और गोल्डन होने तक भून के लेने हैं। अभी इसको गोल्डन कलर आने तक अच्छे से भून के लेना है। देखिए अभी अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। अभी इसको मिक्सी के जार में दरदरा पीस के लेंगे। ये देखिए मिक्सर के जार से मैंने पीस के लिया है। अभी वही पैन में मैं एक लीटर दूध यहाँ बॉईल करके लूँगी और उसको उबाल आने तक स्टीर करते रहना है। ये देखिए अभी दूध बॉईल हो चुका है। इसमें ये पीसे हुए चावल ऐड करेंगे। रेसिपी अच्छे से जानने के लिए वीडियो एंड तक देखिए। तो अभी चावल भी पक के हैं और मिक्सचर भी अपना दूध और चावल का मिक्सचर भी गाढ़ा हो चुका है। तो अभी इसमें शक्कर ऐड करेंगे। मैं पाँच ही चम्मच शक्कर ऐड कर रही हूँ। आपको ज़्यादा मीठा पसंद होगा तो स्वादानुसार आप शक्कर ऐड कर सकते हैं। फिर से स्टीर करते रहना है। इसमें जाएगा अभी बादाम, किशमिश और मैंने यहाँ पे कैशू नट लिया है, काजू, वो भी ऐड कर रही हूँ। फिर से स्टीर करते रहना है। मैंने यहाँ दूध में केसर भिगो के लिया था, तो इसमें अभी ऐड कर रही हूँ। केसर से क्या होता है, टेक्सचर भी अच्छा आता है और खाने में भी स्वादिष्ट लगती है।
देखिए टेक्सचर कितना खुल के आया है। अभी इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ, फिर से स्टीर करते रहना है। वाह, खीर का टेक्सचर भी अच्छा लग रहा है और स्मेल भी बहुत बढ़िया आ रहा है। खीर का स्वाद और बढ़ाने के लिए मैं इसमें कोकोनट ऐड करूँगी और मिक्सी से पीस के लूँगी। ये ग्राइंड किया हुआ कोकोनट अभी इसमें ऐड करेंगे। अभी इसको अच्छे से मिला के लेंगे। देखिए अभी अपनी खीर ये रेडी है। तो चलिए गर्मा गर्म अभी खीर सर्व करते हैं। तो कैसी लगी ये खीर? अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe कीजिए। Thank you.